हाई फ्रेंड्स धकुल्दीप किचन में आप सभी का स्वागत है और आज की रस्पी है साही वेज विर्यानी साही वेज विर्यानी बनाने के लिए आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखें तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हुआ है हुआ हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो हम इसको अच्छी तरह मिलाने के बाद इसमें सब्जियां आड़ करेंगे घाजर अच्छी तरह मिलाने के बाद फिर इसको आधे गंटे कि तीस मिनट तक इसे रेश्ट पे रखेंगे ताकि यह अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और इसको हमने अच्छी तरह से मिला लिया है और अब इसको रेश्ट पर रखेंगे 30 मिनट दिलिया इसके बाद हमने यहाँ चावल लिया है अब चावल को अब इन सब चावलों को अच्छी तरह से जोएंगे और अब इस चावल को हम आधा उबालेंगे तो इसको अब गयस पर रखते हैं और इसमें अड़ करेंगे पानी चावल को उबालिन पे समय आपको ध्यान रहना है कि चावल से थोड़ा ओपर पानी रहे तो इस तरह चेक कर ले और इतना है हमारा पानी एड़ करेंगे हैं खड़े मसाले इस खड़ी मसाले में जीरा और दालचीनी लाउंग गोल मिर्च और तेजबता है और इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा ओयल आएड़ करने से आप चावल खिला खिला रहेगा तो अब इसको पकाते हैं तो अब देखते हैं चावल हो चुका है तो यहाँ पर चावल कुछ करने के लिए यहां से एक चावल निकालेंगे और इसको देखेंगे अब देखी आधा हो चुका है यहां इसको थोड़ा अगर आराम से ना टूटे तो सब्सक्राइए कि चावल हो चुका है तो अब गैस को आप करते हैं चीज से 30 मिनट हो चुके हैं और तो अच्छे से मे कुकर चाएंगे कि लिए गरम हो चुका है और अब इसमें आइड करेंगे तेल और अब इसमें आइड करेंगे यह मसाले इसमें एड हो चुके हैं और अब इसको अच्छी तरह से चलाएंगे इसको पांच या पांच से साथ मिनट तक पकाएंगे फिर इसमें चावल एड करेंगे मिनट हो चुका अब इसको देखते हैं कुक हो जुका है तो इसमें हम दोला सा राइड होनिय तक यह कि चावल को अच्छी तरह एलाएंगे इसमें चारो तरह इसके वीपर इसमें फ्राइड ओनियन और ये अब इसमें एड़ करेंगे घी अब इसके वाद इसको डालेंगे एक ग्लास पानी याद रहें इसको चालाना नहीं है आप इसको पांच से दस मिनट तक डपकर आपकेंगे आपको बस इसको एक ही सीटी दिलाना है तस मिनट हो चुके हैं अब यह किया हुआ है कि नहीं है तो यह चेकर आप अब यह हो गया है और इसको अची तरह से भी चलाना महीं है यह जालेंगे प्लेट में कर दो यह जब हो सहाँ है झाल